जो ध्येय बनाने लायक है, उसको छोड़कर अगर तुम ध्यान भी कर रहे हो ना तो तुम खड्डे में गिरोगे। अगर तुम्हारे जीवन में धर्म नहीं है और तुम ध्यान करते हो तो समझना कि तुम नरक में जा सकते हो। अगर तुम्हारे जीवन में धर्म नहीं है और तुम मेडिटेशन कर रहे हो तो मुझे बताओ तुम्हारा मेडिटेशन सही कैसे हो सकता है? तुम्हारा ध्यान सही कैसे हो सकता है? मेडिटेशन के नाम पर आज बाजार में रंग बिरंगी दुकानें सजी हुई है। मेडिटेशन करवाने वाला भी अंधा है और उस दुकानों में जाने वाला भी अंधा ही है। तुम जिसे मेडिटेशन कह रहे हो, तुम जिसे ध्यान कह रहे हो, वो एक फरेबी चीज है। तुम खुद को धोखे में रखे हुए हो। तुम्हारा मेडिटेशन एक आध्यात्मिक मनोरंजन से अधिक और कुछ भी नहीं है। तुम जिस घटिया जीवन को जी रहे हो, उससे थोड़ी राहत पाने का जो सस्ता उपाय है, वही तुम्हारा मेडिटेशन है। तो फिर असली ध्यान, असली मेडिटेशन क्या है? तुम्हारा पूरा का पूरा जीवन उस परम तत्व को समर्पित कर देना, यही असली ध्यान है, यही असली मेडिटेशन है। तुम्हारे जीवन में उपनिषद नहीं है, तुम्हारे जीवन में भगवत गीता और ब्रह्मसूत्र नहीं है, तुम्हारे जीवन में अष्टावक्र गीता नहीं है, तुम्हारे जीवन में अक्षर पुरुषोत्तम दर्शन नहीं है, तुम्हारे जीवन में ये जितने भी ग्रंथ हैं वो जिसमें जीवंत है वैसे गुरु नहीं है। और तुम अगर ध्यान या मेडिटेशन करते हो तो तुम ये निश्चित समझना कि तुम बड़े धोखे में हो और तुम अनंत जन्मों तक दुख में भटकोगे। मेडिटेशन की दुकानें चलाने वाले जितने भी यहाँ धर्म, संप्रदाय, मत और पंथ है, उसका आधार अगर ब्रह्मसूत्र, भगवत गीता और उपनिषद नहीं है तो तुम ये निश्चित समझना कि तुम बड़े धोखे में हो और वो सब फरेब की दुकानें हैं। लेकिन तुम्हें ये सब बताएगा कौन? क्योंकि तुमने कभी भी इस ग्रंथों को तो पढ़ा ही नहीं है। तुमने अपने जीवन में कभी भी इस अमूल्य ग्रंथों को स्थान ही नहीं दिया है। और इस तरह की दुकानों में जाकर अगर तुम मेडिटेशन भी करते हो ना, तो तुमसे बड़ा मूर्ख और कोई भी नहीं है। ध्यान तो बहुत ही मूल्यवान और ऊँची चीज़ है, और तुमने उसे बाजारू बना दिया। असली ध्यान में तो तुम्हारे भीतर वो टूटता है जिसे तुम मैं कहते हो। असली ध्यान में तुम्हारा अहंकार टूटता है और तुम संपूर्ण रूप से बदल जाते हो। जिन लोगों के जीवन में धर्म नहीं है, उनके लिए ध्यान में प्रवेश करना असंभव ही है। बिना भक्ति के तुम जो मेडिटेशन के नाम पर ये जो प्रपंच कर रहे हो ना, उसे ध्यान नहीं कहते। बिना समझ के, बिना होश के, बिना ज्ञान के अगर तुम ध्यान में उतरते हो तो वह पाखंड है। बिना परब्रह्म की साकार मूर्ति के अगर तुम ध्यान करोगे तो तुम बहुत ही भटकोगे, बहुत दुखी होगे, क्योंकि तुम्हें यह पता ही नहीं चलेगा कि जाना कहाँ है। याद रखो, धर्म, ज्ञान, वैराग्य और भक्ति, जब ये चारों तुम्हारे जीवन में परिपक्व रूप से मौजूद हो, तब ही तुम असली ध्यान में उतरने लायक बनते हो और तब ही असली ध्यान घटित होता है। उसे एकांतिक ध्यान कहते हैं और ये ध्यान जो है वो सबसे ऊँचा है। उससे पहले ये जो तुम ध्यान और मेडिटेशन के नाम पर कर रहे हो ना, उसे मदारीगिरी का खेल कहते हैं। और ये जो मदारीगिरी का खेल है, उसका फल क्या होता है? मनोरंजन और कुछ नहीं। एकांतिक स्थिति हुए बिना अगर तुम ध्यान भी करोगे तो तुम नरक में जाओगे। जन्म मरण के चक्कर से तुम कभी भी छूटोगे नहीं। अगर तुम्हारे जीवन में धर्म, ज्ञान, वैराग्य और भक्ति ये चारों चीज नहीं है और तुम अगर मेडिटेशन या ध्यान करते हो तो समझना कि तुम्हें आत्यंतिक कल्याण, आत्यंतिक मोक्ष नहीं मिल सकता। जिसे अंतिम मुक्ति कहते हैं वो सिर्फ और सिर्फ एकांतिक ध्यान से ही संभव है। बिना एकांतिक धर्म का ध्यान हमेशा गलत ध्येय पर ही रहेगा। तुम तो धोखे में रह सकते हो कि तुम तो सही ध्यान कर रहे हो, लेकिन तुम्हें ध्यान सिखाने वाला गुरु भी जो है वो खुद धोखे में है, क्योंकि तुम्हारे गुरु को भी एकांतिक धर्म का कोई भी ख्याल नहीं है।
और तुम्हारे गुरु की एकांतिक स्थिति अभी हुई नहीं है। और इसीलिए ये जो दुकान वाले मेडिटेशन गुरु और तुम दोनों ही भटकोगे। अगर तुम्हें कोई ऐसा मिले जो कहता हो कि बिना धर्म ग्रंथ, बिना धर्म ज्ञान वैराग्य और भक्ति के तुम्हें मेडिटेशन सिखाऊंगा, तो समझना कि वो बड़ा धोखेबाज है, बड़ा मक्कार और फरेबी है। बच के रहना, क्योंकि ध्यान और मेडिटेशन के नाम पर तुम्हें वो मनोरंजन दे रहा है। तो याद रखो, ध्यान सिर्फ उनसे ही सीखना जिसके जीवन में परिपक्व रूप से धर्म हो, जिसको ब्रह्म और परब्रह्म तत्व का ज्ञान हो, जिसके जीवन में परिपक्व वैराग्य हो, जिसके जीवन में परिपक्व रूप से भक्ति हो, और ऐसे एकांतिक स्थिति वाले सत्पुरुष को तुम ढूंढ लेना। Thank you.